Hello Capricorn, welcome to Arya angelic guidance. I hope आप सब अच्छे होंगे, अपने लाइफ में सब बढ़िया कर रहे होंगे और अपना ध्यान रख रहे होंगे। आज मैं फिर आपके लिए रीडिंग लेकर आई हूँ और हम देखने वाले हैं हु इज़ कमिंग, कौन आ रहा है आपके लाइफ में। तो जिनको Personal Reading चाहिए वो स्क्रीन पे देख रहे हैं, मेरा Instagram मेरा WhatsApp दोनों है, तो आप वहाँ पे कांटेक्ट कर सकते हैं। आइए देखते हैं हु इज़ कमिंग, कौन आ रहा है आपके लाइफ में। यहाँ पर यूनिवर्स प्लीज़ गाइड। डिसीट, ये वो पर्सन है जो, ओ माय गॉड Capricorn, ये क्या है? Goddess of the moon, okay. तो यहाँ पे Capricorn ये वो पर्सन है जिनके साथ कोई पास्ट लाइफ कनेक्शन आपका है, या फिर ये कोई ऐसा पर्सन है जो जिनके साथ आपका कुछ कार्मिक है। यस, वही बात है, past life connection, something karmic, या ये वो पर्सन है जो जिसको आपने धोखा दिया या इसने आपको धोखा दिया। समझ रहे हो? इसने आपको धोखा दिया या आपने इसको धोखा दिया। ऐसा लग रहा है यूनिवर्स कह रहा है अभी भी चीज़ें बाकी है, अनफिनिश्ड बिजनेस सुना होगा आपने, अभी न्याय होना बाकी है। हम्म, कोई पास्ट का आ रहा है शायद, बहुत हद तक। Goddess of the moon, intuitive या समथिंग हिडन। ऐसा लग रहा है जैसे कि कुछ हिडन फीलिंग्स थी इस पर्सन की, ठीक है, बट चीज़ें आप दोनों के बीच में चली नहीं। या हो सकता है कि, अ, कार्मिक थोड़ा ज़्यादा मुझे दिखाई दे रहा है। कुछ लोग के लिए कार्मिक है, कुछ लोग के लिए ये, कुछ लोग के पास लाइफ से आ रहे हैं, कुछ लोग के पास से ही आ रहे हैं, ठीक है, आप समझ रहे होगे। कुछ लोग के पास से आ रहे हैं, कुछ लोग के पास लाइफ से आ रहे हैं। तो दो तरह की चीज़ें यहाँ पे बनती दिख रही है। पिक्चर में क्लैरिटी और मिलेगी, पहले हम और कार्ड्स ले लेते हैं। यूनिवर्स प्लीज़ गाइड मैसेज। सबसे पहले तो मैसेज के थ्रू आपकी बात होगी, पर्सन आपको मैसेज करेगा। Okay, one more card, change. Okay, या तो ये पर्सन आपके पास चेंज होकर आ रहा है, और या तो ये आएगा तो आपकी लाइफ में एक बहुत बड़ा चेंज लेकर आ रहा है। ओके, पर ऐसा लग रहा है जैसे कि अगर किसी ने किसी को यहाँ पे चीट किया ना, अगर आपने इसको चीट किया या इसने आपको चीट किया है, पर अब चेंज हो जाएगी, पूरा डायनेमिक्स चेंज हो रहा है यहाँ पर, अगर ये पास्ट का है तो। लेट्स सी, जैसे आप इसके पीछे भाग रहे थे, अब ये आपके पीछे भागने वाला है, या फिर ये आपके पीछे भाग रहा था तो अब आप इसके पीछे भागने वाले हो। तो कुछ ऐसा भी हो सकता है अगर ये आपके पास्ट का है। अब आप समझ लो ये कौन है क्या है, ठीक है। लेट्स सी, यहाँ पे वेल्दी मैन, ओके।
Court house, yes, ये कोर्ट हाउस का आने का मतलब आप समझ रहे हैं यहाँ पे, कोर्ट हाउस, कॉन्ट्रैक्ट, कोई ऐसा पर्सन आ रहा है जो आपको लीगल केस में फंसा सकता है, ठीक है। अगर किसी के हस्बैंड वाइफ हैं और सेपरेशन में आप चल रहे हो अपना हस्बैंड वाइफ के साथ, आपके पार्टनर आपको बहुत जल्द फंसाने वाले हैं किसी लीगल केस में, बहुत चांसेस है, ये उनके लिए है, ठीक है, जो हस्बैंड वाइफ ऑलरेडी हैं। हो सकता है लिफाफा आ जाए, कोई मैसेज आ जाए, आपको पता चले कि भाई सामने वाले ने तो कोर्ट केस कर दिया है, ठीक है, या इनके साथ आपका कोर्ट केस हो चुका है और वो आपके पास वापस आ रहे हैं, ये भी चांसेस है। पहले इनके साथ आपका कोई कोर्ट केस हो चुका है, ये वापस चल के आपके पास आ रहे हैं। वेल्दी मैन है, रिच फैमिली है, ठीक है। या फिर हो सकता है ये पर्सन वो है जो कि जो पहले से ही एडवोकेट हो, जज हो, ठीक है, वो फील्ड में हो, लॉ के फील्ड में हो, वैसे कोई काम है तो वो पर्सन भी ये हो सकते हैं। ये वो पर्सन है जो आपकी लाइफ में आ रहे हैं। ओके, let's see. पर आपको इतना पता है ना Capricorn, आप तो वैसे ही सैटर्न आपको रूल करता है, तो आपके साथ जो बुरा किया है तो वो तो पछताएगा और वापस आएगा ही आएगा, ठीक है। चलिए आइए देख लेते हैं और डीपली जानते हैं कौन है। I hope कि अब तक तो अंदाज़ा लग ही गया होगा। Third party, playful love, fear, blissful love, अच्छा रिग्रेट। अच्छा आप में से कुछ लोग ये भी हो सकते हैं कि आपने इनके ऊपर केस किया, अब आप इनको डर लग रहा है तो ये वापस आ रहे हैं कि भाई सब कुछ ठीक कर दो, मैं तो डर चुका हूँ क्योंकि मुझे तो रिकन्सिलेशन चाहिए, मुझे अब रिग्रेट हो रहा है। और ये मैनिफेस्ट करें, आपसे रिकन्सिलेशन मैनिफेस्ट करें। आप थोड़ा बहुत ये भी क्लियर हो रहा है कि अगर इन्होंने आपको धोखा दिया है तो अब इनको रिग्रेट हो रहा है, ये धीरे धीरे अब आपकी लाइफ में आएंगे, ठीक है। वैसे भी आपकी लाइफ में सब कुछ स्लो होता है, Capricorn जल्दी मिलता कहाँ है, ठीक। बट रिकन्सिलेशन चाहेंगे, ये मैनिफेस्ट कर रहे हैं आपको कि रिकन्सिल रिकनसाइल हो जाए, क्योंकि अगर आपने इनके ऊपर कोई कोर्ट केस किया है तो इन, ये एकदम डर चुके हैं कि ये ऐसा कुछ भी नहीं चाहते। और यहाँ पे हो सकता है कि सुलह आप दोनों का रिकनसाइल कोई थर्ड पार्टी कराए, मतलब लॉ कराए, ठीक है। लॉ या कोर्ट आपका थर्ड पार्टी वाला सिचुएशन, मतलब वो थर्ड पार्टी बनकर आप दोनों की सुलह कराए, रिकन्सिलेशन कराए, और आप लोग को कुछ ऐसा फील भी हो, रिग्रेट हो कि हाँ, क्योंकि आप लोग के, आप लोग के रिलेशनशिप में एक प्लेफुल लव था, एक ब्लिसफुल लव था, अच्छा था कनेक्शन आपका, ऐसा नहीं था कि कुछ ख़राब था, बट चीज़ें हो सकता है उस तरह से नहीं चली हों, ठीक है। तो इस तरह का पार्टनर आपकी लाइफ में आया, बहुत हद तक मुझे पास्ट का दिख रहा है, पास्ट है ये, किसी का पास्ट है, ये साफ-साफ दिखाई दे रहा है। हम्म, जिसको अब रिग्रेट हो रहा है कि उसने आपको क्यों छोड़ा, Capricorn क्यों छोड़ा, नहीं छोड़ना चाहिए था। और ये पर्सन अब पूरी तरीके से आपसे रिकन्सिलेशन चाहता है, ये मैनिफेस्ट कर रहा है आपको। आइए देख लेते हैं। Universe please guide who is coming.
Four of swords, king of cups, king of swords, two of wands, five of wands, the emperor, queen of swords and यहाँ पे है सेवन ऑफ सोर्ड्स। यही, ये वही इंसान है जिसने आपको धोखा दिया है, ये वही, वही इंसान है जो आपका दुश्मन बन गया था, बट बहुत सोच समझ के अब इसने फैसला लिया है कि अब शायद मेरा वापस आने का समय आ चुका है। वो आपसे दूर नहीं जा सकता, उसको लग रहा है उसने गलती कर दी। वो वही इंसान है जिसने आपसे फाइट किया, जिसने आपसे कॉन्फ्लिक्ट किया, लड़ाई किया, पर कुछ समय लेके सेपरेशन में भी गया आप इसके साथ। अब ये वापस आ रहा है कि नहीं अब मुझे आना चाहिए। आप लोग डिवाइन काउंटर पार्ट हो। ये बहुत अपनी फीलिंग्स को हाइड करता है आपसे, बहुत सोच समझ के ये अपने आप को, और ईगो इशू तो बहुत ज़्यादा है इस पर्सन में, ईगो इश्यूज बहुत ज़्यादा है। और ये वही है जिसने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी अच्छे से नहीं निभाई, इस रिश्ते को लेके केयरलेसनेस दिखाई, जो चीट किया, जो भाग गया, ये वो इंसान है जो आपके लाइफ में आ रहा है। साफ साफ अब तो पिक्चर और भी क्लियर होती दिख रही है यहाँ पर, ठीक है। और अब इसको आपकी लाइफ में आना है, ठीक है। इसने, इसने बहुत अपना समय ले लिया, बहुत सोचा है, उसके बाद ये इसने फैसला किया है कि शायद अब वापस आने का समय हो रहा है। इसको ये रिलेशनशिप वापस चाहिए, आप वापस चाहिए, ठीक है। चाहे आप दोनों के बीच में कॉन्फ्लिक्ट ही क्यों ना होती, क्योंकि इसको अब कोई और प्रॉब्लम नहीं चाहिए अपनी ज़िंदगी में। इसको ऐसा लग रहा है कि नहीं, आई थिंक अब मुझे वापस जाना चाहिए। तो ये सिचुएशन आपकी मुझे दिखाई दे रही है। अगर आपको रीडिंग अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब my channel अभी तक नहीं किया है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching.